जैसिया राम रामाईन और राम आज के संदर्व में बलशाली बाली के आंधिय मुख जमीन पर गिरे होने के हालाद और सियापति राम और उनकी भारिया सीता के दर्द के संदर्व में जब भगवान राम के हाथों बाली का बद होता है तो यह सवाल उठते हैं कि छल से प्रभुराम ने मर्यादा पुर्शुत्तम राम ने बाली का बद कर दिया तो ऐसे परिस्थिती में यह जानना जरूरी है इस प्रसंद को हम भूल जाते हैं कि बाली को यह वरदान था कि उसके सामने जो कोई भी आएगा तो उसकी शक्ती आधी शक्ती बाली को चली जाएगी तो यह दि प्रभुराम स्वेंगा करके लरते बाली के से तो प्रभुराम के भी आधी शक्ती बाली में चली जाती तो बाली की शक्ती और प्रभुराम की आधी शक्ती अखिर उसे वरदान जो था तो ऐसे में बाली को ये वद का दूसरा कोई तरीका नहीं था वो बाली जो पूरे पृत्वी का चक्कर मार देता था वो बाली जो रावन को अपनी कांधे में लपेट करके पूरे पृत्वी का चक्कर मार देता था इतना प्रचंड बल बलशाली बाली का बद आखिर कैसे होगा लेकिन वा अत्याचारी था उसका बद तो जरूरी था और प्रभू इसको इसलिए वस इस बात को सुन करके कि उसने अपने छोटे भाई की पतनी का हरण कर लिया प्रभू ने ये बरदास्त नहीं किया राजसत्ता चीनली यहां तक तो ठीक है लेकिन जो ही प्रभू ने सुना कि बाली ने अपने छोटे भाई की पतनी के साथ ऐसा किया तो कुरूर्ध उनका वहीं जगा इसलिए इस संदर्व पर आखिर चर्चा नहीं होती है और सोसल मीडिया के इस दौर में जब राम और रामायन को भी हम वोट बैंक की पॉलिटिक से तौलने लगते हैं तो आप देखेंगे कि जब रामायन दूरदर्शन पर दिखाया जाने लगा तो राम के इस बाली वद के प्रकरन पर सवार उठाया जाने लगे कि राम खुद को मर्यादा पुर्शत्म कहते हैं लेकिन बाली वद तो उन्होंने छल से किया वो भूल जाते हैं उस चीज को जिसमें तुलसी लिखते हैं कि बाली कोई वरदान था और इसलिए बाली इतना शक्तिसाली था वहाँ जब बाली का वद होता है उसके बाद के हालात पर तुलसी चर्चा करते हैं कि किस तरह से इतना शक्तिसाली बल शाली व्यक्ति बल ओंधे मों गिरा हुआ है ये वक्त की ताकत को दिखाता है आंकार उसका चूर होता है और राम के सामने स्विकार करता है कि मुझे से अपराद हुआ है अब उसका निवारन कीजिए अपने हाथ से मुझे मिर्त्यू दीजिए कि मैं मौत के पास पहुँचू और जब बाली की मौत हो जाती है उसके ब कि जो तपस्वी है उसे ही राजा होने का अधिकार है लेकिन ये क्या प्रभुरा हम चर्चा करते हैं कि चार माह बाद हम लंका के तरब उस से में तो जानकारी नहीं थी कि कहां है सीता लेकिन इतना था कि आगे जब हमें बढ़ना है रावन को ढूणना है तो हमें सहायता लेनी पड़ेगी इन बानरी सेना का लेकिन वो एक राजनितिक परिपिक्ष में कहते हैं कि अपनी सेना के हवाले से भी कि बरसात का समय है ऐसे समय में दुश्मन पे हमला नहीं कर सकते हमारी सेना कमजोर हो जाएगी हमारी सेना बीमार हो जाएगी हालात ठीक नहीं है इसलिए चार महिने का समय रेते हैं और इस सरसे जनक कुमारी जनक नंदनी सीता एक पेड की नीचे अशोक वाटिका में बारिश में भीग नहीं होती है क्योंकि उसे वहां से कहीं नहीं जाना है तो उस दर्द को लेकर के तुलसी चर्चा करते हैं वैदेही के दीन दसा को देख कर आए रोना हर कोई है यहां निस्ठुर नियत के हाथों का खिलोना तो यह दर्द इसकी व्याक्या ऐसा नहीं कि सीता जी को सिर्फ यह निस्ठुर वक्त का सामना शोक वाटिका में करना पर रहा है उनका तेरह साल लगवग बीथ चुका है पूरे कस्ट में जंगल में वो जनकपुर की राजकुमारी थी महराजा जनक की पुत्री मर्यादा पुर्षत्तम स्री राम की भार्या और दशरत की पुत्र बधु वो वहां की रानी होनी थी पतरानी होनी थी और पट्रानी होने की घोशना हो चुकी थी राम को वस राजगदी मिलना था वक्त का फेर देखिए कि पल भर में भग्य बदल जाता है और राम को 14 साल का वनवास मिल जाता है यहां तोलसी की ये व्याख्या है कि किस तरह से कितना कस्ट सीता को होता है और फिर रामायन के इस प्रक्रम में पूरे 14 साल का व्रितांत एक तरह से आँखों से दिखा दिया जाता है कि किस तरह सीता ने कस्ट जेले हैं दरदर भटके हैं अपने स्वामी राम के साथ यहां एक विसलेशन करना चाहूँगा आज के परिपेक्ष में मिधिला और अयुध्या मिधिला में आज भी दमाद को राम की तरह माना जाता है जब वर्व पक्ष की तरफ से बारात पहुंसता है मिधिला में तो आज भी माना जाता है कि स्वेंग भगवान राम आए हैं विश्णु अवतार माना जाता है दमाद को इसलिए कहा जाता है कि धर्ती पर जितना स्नेह मिथिला के दमाद को मिला है वो पूरी धर्ती पर दमाद को कभी नहीं मिला कहते हैं कि पहुना बहुत अलग जगह पर बहुत चीज़ों है कहा जाता है और सबसे बरा जो गेस्ट माना जाता है बहनोई को माजाना माना जाता है दमाद को माना जाता है हर संसकार में हर जाती में हर संस्कृती में लेकिन जो सम्मान मिथिला में मिला है दमाद को वो आज तक कहीं नहीं माना जाता है कहते हैं भोले शंकर जब देखते हैं स्वर्व लोक से राम को कि कितना सम्मान उन्हें अपने ससुराल में मिलता है तो उन्हें इरश्या होती है क्योंकि भोले शंकर को संकर जी को कभी अपने ससुराल में सम्मान नहीं मिला और उन्हें बहुत अपमान मिला था अपने ससुराल में इस दी प्रक्रण में याद किया जाता है कि मिथिला में दमाद का सम्मान सीता के करस्ट से यह देखेंगे कि देखी कि जब ऐसा माना जाता है मिथिला में आज भी कि हर दामाद को राम माना जाता है और उनका जो दूरा कहते हैं जो दरवाजा पर जब दामाद आता है जब बारात आता है तो उसका उसी ढंक से सम्मान कियाता है राम मान करके और आज में मिथिला में ये प्रचलन है कि जब शादी के बाद चौथे दिन मूल शादी मानी जाती है इसे भी उसी रामायन प्रकरन से जोड़ा जाता है कि जब धनुष भगवान राम ने तोड़ा था तो शादी तो हो गई थी एक तरह से वरमाला तो सिता जी ने पहना दिया था लेकिन असली शादी तब हुई थी जब महराज दशरत अयुध्या चौथे दिन पहुचे थे इसलिए चतुर्थी का प्रचलन मिथिला में है कि जब राजा दशरत आये थे तो असली शादी तब हुई थी इसलिए मिधिला में आज भी माना जाता है कि लड़की की शादी असली शादी चौथे दिन माना जाती है शादी की पहली शादी से लेके चौथे दिन तक उसे कुमारी ही माना जाता है क्योंकि विदेह नंदनी जो सीता जी थी उनकी शादी चौथे दिन हुई थी यहां एक संदर्व और है जो सीता जी के दर्द से किवाख्या से है आप में जानकर आश्चेरे लगेगा कि मिथिला में आज भी भगवान राम दामात को भगवान राम तो माना जाता है लेकिन मिथिला में अपनी बेटी की साधी उस त्रेता यूग के बाद पिता ने कभी भी उस अवत इलाके में नहीं की क्योंकि हर पिता ये मानता है राम की तरह उसका दामात तो हो लेकिन सीता को कभी बैभाहिक जीवन में सुख नहीं मिला पिता के रुक में जो पिता जिस तरह का सुख अपने बेटी के लिए चाहता है एक भाई जिस तरह का सुख अपनी बहन के लिए चाहता है वो सुख उस दृस्टी से ली देखिए तो सीता जी को नहीं मिला इसलिए मिथिला में कभी दुबारा से अवध नगरी में अयोध्या के तरफ, मिथिला से पूरब जो है, उस दिसा में शादी नहीं हुई, आधर्ष दामाद माना गया है, आज भी दामाद मानfähते हैं, पूरा कल्चर जो मिथिला का है वो अपने राम के अपने दामाद के स्वागत का वही प्रचलन है ये प्रचनान ये संसकार ये चीजें आयुद्या के तरफ नहीं है लेकिन कमाल की बातें देखिए कि वो राम तो मानते हैं अपने दामाद को लेकिन कभी ये नहीं माना गया कि ये जोड़ी ऐसा नहीं माना ये अपने को बहुत सुख हुआ पूरी प्रकरण में जब राम और सीता की जिस तरह की शादी है मिथिला में पूरी परंपरा उसी धंसे है लेकिन अपने आप में ये दरशाता है कि कल्चर आज के परिपिक्ष में भी मिथिला में जो शादी होती है वो राम और सीता की शादी के तरह है और इसलिए तुलसी जब इसको दुहराते हैं कि किस तरह से जनक नंदनी को कस्ट हुआ है उसका एक एक पल दिखाते हैं और उधर दूसरी तरह राम की तरफ को दिखाते हैं कि राम किस तरह से बारिश हो रही हो चार महिने काटने हैं चार महीने किसी तरह से काटते हैं अब देखी कि राम को अपनी पत्नी के लिए अपनी भारिया की खोज में निकलना है लेकिन प्राथमिक्ता हो क्या देते हैं प्राथमिक्ता देते हैं सुग्रीव की राज गद्धी को सुग्रीव का राज ठीक ठाक हो जाए मित्रता धर्म को निभाते हैं लेकिन एकाय को पाते हैं जब चार महिना बीत जाता है तो पाते हैं कि सुग्रीब सब कुछ भूल गया क्या सुग्रीब ने मित्रता के धर्म को भूला दिया क्या सुग्रीब कृतग्न हो गया और राम यहां कहते हैं कि गौवद गौव हक्त्या भी सुईकार उसके लिए भी प्राश्चित किया सकता है लेकिन कृतगरता इसके लिए कोई माफ्य नहीं है और इसलिए उस पर पहली वार वहाँ पर फिर राम को एक बार गुस्सा आते हुए दिखता है कि किस तरह से राम गुस्से में हैं और उनको क्रोध हाता है फिर वो लक्षमन को भेजते हैं और देखते हैं कि सचमुछ सुग्रीब तो सब कुछ भूल चुका है सुग्रीब अपनी रास लिला में एक दम से लीन हो चुका है क्योंकि उस सक्ता एक आएक जोसे ज़्यादा सुख मिला उसे वो बरदास नहीं कर पाया इसलिए आज के परिप्ष में आप देखेंगे कि जब किसी को आवे सक्ता से जादा मिल जाता है यह सुग्रीब प्रकरण आज के परिप्ष में भी है और कलपनीय चीज, कलपना से पड़े दी लोगों को मिल जाता है, तो यही होता है, और इस पूरे प्रकरण में फिर तुलसी दिखाते हैं, रामायन की एक एक छंद में है एक एक प्रकरण में, कि वक्त की ताकत कितनी बड़ी है, जब भगवान राम का वक्त रातो रात बदल सकता है, तो किसी का भी हो सकता है, इसलिए अहंकार नहीं करना चाहिए, रामायन एक एक संदेश देता है, रामायन दिखाता है कि किस तरह से बाली इतना बलशाली था, कि उसे लगता था कि धरती पर कोई उसे हरा ही नहीं सकता, क्योंकि जो ही सामने वाला उसे उसे लरने आएगा उसकी आदिशक्ति उसकी हो जाएगी आज के पर राजनितिक परिपिक्ष में देखेंगे तो यह मेरा वेक्ति का तनुभब है जब मैं छोटा था तो जब लालू प्रसाध यादब की सत्ता थी तो यह लगता था कि धर्ती पर लालू से ज़्यादा सुखी वेक्ति लालू से ज़्यादा गौरब पुर्ण वेक्ति कोई नहीं क्योंकि उनका अहंग चलता था और लालू एकदम अहंकार में होते थी पटना से लेकर दिल्ली तक उनका अहंग चलता था दूसरी तरह पिधर देखेंगे तो ऐसा लगता था कि इस देश में कांग्रेस की सत्ता कभी खत्म नहीं होगी इस देश में ऐसा लगता था कि आप सोनिया परिवार के खिलाप या फिर आप उनको सिर्फ सोनिया नहीं बोल सकते हैं वक्त ये भी था कि उनको मैडम भी आप बोल सकते हैं लेकिन वक्त बदला हर किसी का वक्त बदलता है रामायन ये दिखाता है कि बाली का भी वक्त बदल गया बाली तो छोड़िये राम का वक्त बदल गया सीता का वक्त बदल गया इसलिए समय होत बलबान इसलिए कहा गया है कि आदमी को चाहिए वक्त से डर कर रहे कौन जाने किस घड़ी वक्त का बदली में जा इसलिए पूरा रामाईन का एक एक प्रकरन अपने आप पे संदी है जितनी डूबकी लगाये जाये गामाईन में रामाईन में उतना कुछ उतना मोती मिलता है इसलिए रामाईन आज भी और ये सवाल हमारे लिए इसलिए उठा आज के परिपिक्ष में इसी लिए मुझे ज़रूरत महसूस होई कि जब रामायन का विरोध होने लगता है जब राम का विरोध होने लगता है राजनेतिक परिपिक्ष के दृष्टी से राजनेतिक लाभानी के दृष्टी से तो ये लगता है कि भारत अपने संस्कार से भारत अपनी संस्कृति से दोर होता है इसी लिए राम और रामायन से जुठना है ताकि राम के आदर्ष्ट को दुनिया समझ सके भारत की सांस्कृतिक संब्रधी को, सांस्कृतिक संपन्नता को, सांस्कृतिक शक्ति को दुनिया समझ सके जै जै सिया राम